नमस्कार, मैं शीतल पी सिंह, Satya Hindi dot com पर आपका स्वागत है। बहुत दिनों बाद आपसे बातचीत हो पा रही है, कुछ निजी कारणों से मैं सक्रिय नहीं रह सका था। आज मैं जिस विषय पर बात करना चाहता हूँ उसका मुद्दा सर्वोच्च न्यायालय द्वारा कल दिया गया फैसला है जो किसानों के मामले में आया है। आप जानते ही हैं, आप अखबारों में और सोशल मीडिया पर देख चुके होंगे कि बहुत सारे लोगों ने उस पर अपनी अपनी प्रतिक्रियाएं दी हैं। किसान संगठनों ने जहां सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले का स्वागत किया है कि उन्होंने कानूनों को, जो कृषि कानून थे जिन पर यह विवाद था, उनको स्टे कर दिया है। वहीं दूसरी ओर उन्होंने उस कमेटी के गठन पर और उसके चयन पर कड़े सवाल उठाए हैं और उनका ये शुरू से कहना है कि वो दरअसल इस मामले में सुप्रीम कोर्ट वगैरह का दखल नहीं चाहते थे और वो इसमें सरकार से सीधे आमने सामने है और वो एक ही बात है उनकी कि वो सरकार इन कानूनों को वापस ले। एक ओर तो ये पक्ष है, लेकिन दूसरी ओर देश में जो इंटेलेक्चुअल डायस्पोरा है उसमें एक स्वर से सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को एक तरह से आप कह सकते हैं कि चुनौती सी दी गई है। बड़े कड़े सवाल खड़े कर दिए गए हैं और वो सवाल आज दिन भर सोशल मीडिया पर गूंजते रहे। उन सवालों की रोशनी में देखें तो सुप्रीम कोर्ट की ये पूरी एक्सरसाइज बहुत ही कमजोर पायदान पर खड़ी नजर आती है। बहुत ही प्रसिद्ध विद्वान और एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी के कुलपति कुछ दिनों पहले तक रहे प्रताप भानु मेहता साहब ने इंडियन एक्सप्रेस में बहुत ही हार्ड हिटिंग टाइटल से एक लेख लिखा है। उसको सत्य हिंदी ने अनुवाद करके भी छापा है और प्रकाशित किया है, वो है हमारे वेबसाइट पे, आप देख सकते हैं। सुनील जैन एक स्तंभकार हैं और किसी भी तरह से इन कानूनों के विरोध के समर्थक नहीं है, किसानों के आंदोलन के समर्थक नहीं है, लेकिन उन्होंने भी फाइनेंशियल एक्सप्रेस में इसी तरह से बहुत ही गंभीर सवाल उठाते हुए एक आलोचनात्मक लेख लिखा है। मार्कंडेय काटजू जो सुप्रीम कोर्ट में खुद ही जज रह चुके हैं, हाई कोर्ट में दो दो हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस रह चुके हैं, 20 साल की वो कहते हैं कि उनकी प्रैक्टिस थी एज ए लॉयर, वकील के तौर पर, और 20 साल वो जज रहे।
उन्होंने बहुत ही कड़े सवाल उठाए हैं। Punjab today TV dot com में उनका लेख प्रकाशित किया है उनके वेब पोर्टल पर। अनिल स्वरूप भारत सरकार में सचिव रहे हैं। अभी उनकी जब वो रिटायर हुए थे तो उनकी एक किताब बहुत मशहूर हुई थी, जो उन्होंने ब्यूरोक्रेसी के आचरण पर और उसमें एक ईमानदार ब्यूरोक्रेट के रोल को लेकर और उनकी चुनौतियों को लेकर लिखी थी। उन्होंने ट्विटर अकाउंट पर एक क्वेश्चनायर चलाया इसी फैसले के बाद, और इसी से मिलता जुलता ऐसा ही सवाल जो इन तीनों ने उठाया है। और आप आश्चर्य करेंगे कि बहुमत ने इसी भाव का समर्थन किया जो भाव प्रताप भानु मेहता, मार्कंडेय काटजू, सुनील जैन और अन्य तमाम टिप्पणीकारों ने उठाया है। मैंने जिन जिन लोगों से, जो लीगल फ्रेटर्निटी के लोग हैं, उनसे बात की, उसमें से लगभग सभी जो सामने आके बोलना चाहते थे या पीछे से बोल रहे थे, सबने ये कहा कि वो चकित है। अगर सुप्रीम कोर्ट संसद के बनाए हुए राष्ट्रपति द्वारा अनुमोदित किसी कानून को स्टे करने लगेगा तो फिर कानून का राज कैसे रह जाएगा? ये एक अलग सवाल है जो किसानों ने उठाया, वो बिल्कुल अलग सवाल है। लेकिन एक संवैधानिक सवाल संविधान की व्याख्या करने वाली संस्था यानी सुप्रीम कोर्ट के मामले में उठ के सामने आ गया है कि क्या सुप्रीम कोर्ट जो उसने किया ऐसा करने की संविधान के तहत ए, उसको ये पावर्स हैं या नहीं है। मार्कंडेय काटजू कहते हैं कि नहीं है, ये उन्होंने बिल्कुल ही अनधिकृत चेष्टा की है, और अगर ऐसा हुआ तो फिर जंगल राज आ जाएगा। कल को सुप्रीम कोर्ट कोई फैसला देगा और संसद में बैठ के लोग उसको इस तरह से खारिज कर देंगे, वो अपना स्टे कर देंगे, कोई स्पीकर बैठ के एक डिसीजन कर देगा। स्पीकर अपने राइट्स के इस तरह के सुप्रीम कोर्ट के मामलों में एक एक समय जो सोमनाथ जी थे, उन्होंने एक नोटिस को इग्नोर कर दिया था। अभी महाराष्ट्र विधानसभा ने भी ऐसा ही किया है। तो क्या हम वहां पहुंच रहे हैं जहां हमारी संस्थाएं किसी मुद्दे पर एक दूसरे के सामने जाके खुद ही अपने को फंसा लेंगी? किसी फैसला करने की जगह जिनका काम चीजों का फैसला करना है, वो उसकी जगह खुद ही एक फैसले से फंस जाएंगी, आपस में एक दूसरे से गुत्था हो जाएंगी और वो नतीजों को उस स्थिति में पहुंचा देंगी जहां इस फैसले से इन आलोचकों के अनुसार ये मामला पहुंचा है। अब मैं आपको एक एक करके इन तीनों चीजों को, जो बल्कि चारों लोगों के जो उन्होंने लेख लिखा है या ट्विटर अकाउंट पर जो किया है, उसके बारे में थोड़े से विस्तार बता विस्तार से बताता हूँ। अनिल स्वरूप जी का ट्वीट अब एक दिन पुराना हो गया है, लेकिन उसके काफ़ी रिजल्ट्स आपके सामने हैं। करीब 611 लोगों ने इसमें वोट किया है। मैंने बताया अनिल स्वरूप जी आईएएस सेक्रेटरी रह चुके हैं भारत सरकार में और राज्य में बहुत सारे पदों पर रहे और बाद में रिटायर हुए पूरी ज़िंदगी सर्विस करने के बाद। उन्होंने पूछा था कि इन तीन फार्म लॉ जो है, ये जो कृषि कानून है, इनको स्टे करते हुए और इनमें एक कमेटी बैठाते हुए क्या सुप्रीम कोर्ट ने इस कानून की वैधता की जांच की है या वो एक राजनीतिक क्षेत्र में उसने हस्तक्षेप किया है? ये उनका प्रश्न था ट्विटर पर। उन्होंने लोगों की इस पर राय के लिए वोटिंग कराई थी। जाहिर है कि उनको पढ़ने वाले ज्यादातर लोग उनकी नौकरशाही से जुड़े हुए हैं और प्रबुद्ध लोग हैं, उनके दोस्तों में बहुत सारे लोग हैं, लेकिन ज्यादातर लोग वो है जो नौकरशाही वगैरह से हैं। तो एक तरह से ये नौकरशाही के एक बड़े पायदान पर बैठे लोगों की राय का एक हद तक प्रतिनिधित्व करती है। देखिए, आप स्क्रीन पर इसको देख रहे हैं। इसमें पहला इन्होंने वो रखा था, मतलब जो ऑप्शंस रखे थे, पहला ऑप्शन था कि ये लीगलिटी का एग्जामिनेशन कर रहा है, कि इसकी संवैधानिकता की जांच कर रहा था सुप्रीम कोर्ट ये करते हुए। इसको सिर्फ चौदह फीसदी लोगों का समर्थन मिला है, यानी सिर्फ चौदह फीसदी लोगों ने इनके सर्वे में माना कि सुप्रीम कोर्ट इस मामले में संवैधानिकता की जांच कर रहा था, जबकि अट्ठावन फीसदी लोगों ने यह माना है कि सुप्रीम कोर्ट इस मामले में पॉलिटिकल डोमेन में हस्तक्षेप कर रहा है। यानी अट्ठावन फीसद समाज के एक एक खास हिस्से से जो इस देश में प्रशासन के संचालन का सर्वोच्च स्तर पर काम करता है, उस ग्रुप में लोगों की राय इस तरह की है इस फैसले पर। बोथ ऑफ द अबव, इन दोनों को मिला जुला के दिया गया फैसला कहने वाले लोग बाईस फीसदी हैं और इनमें से कुछ नहीं कहने वालों की संख्या सिर्फ छह फीसदी थी। ये एक बहुत बड़ा इंडिकेटर है कि हमारे देश में जो प्रशासन चलाने की और पायदाने हैं उनमें ये फैसला किस तरह से गया है। अब आपको मैं दिखाता हूं कि जो लिखा है लेखों में, जैसे प्रताप भानु मेहता के लेख का अंत जो है, जिसका अनुवाद हमारे डेस्क ने किया है, हो सकता है इस अनुवाद में वो भावना शत प्रतिशत उस तरह से व्यक्त न हो रही हो, लेकिन अस्सी नब्बे फीसद उस बात को कह रही है जो उन्होंने अंग्रेजी में इंडियन एक्सप्रेस में कहा है। अंत यह है कि वो कहते हैं, उन्हीं के शब्दों में, ज्यादा चतुर बनने की कोशिश में अदालत ने बहुत विस्फोटक स्थिति पैदा कर दी है। इसने बिना सुनवाई किए कानूनों को सस्पेंड कर गलत मिसाल कायम की है। इसकी वजह से अदालत की मंशा पर किसानों के मन में संशय पैदा हो गया है।
अदालत ने दरअसल सरकार को जेल से निकालने की कोशिश सी की है, एक समस्या में वो फंस गई थी, उसको निकालने की कोशिश की है और इसमें उसकी किरकिरी हुई है उल्टे, सरकार की ही किरकिरी हुई है, क्योंकि ये चीज लोगों के सामने एक्सपोज हो गई है कि अदालत कुछ ऐसा कर रही है। और इस सब चक्कर में अदालत ने वह चीज गंवा दी है जिसकी उसको सबसे ज्यादा जरूरत थी, जिसका नाम है भरोसा। जब देश की सर्वोच्च न्यायालय के बारे में देश के एक सबसे प्रमुख बुद्धिजीवियों में से एक यह आकलन करता है, तो आप समझ सकते हैं कि इस फैसले के निहितार्थ कितने गंभीर होने जा रहे हैं। अब आप फाइनेंशियल एक्सप्रेस में सुनील जैन के लेख का शीर्षक ही सुन लीजिए, SC has hurt both itself and government on farm laws. Sunil Jain, जैसा मैंने बताया, कोई इस आंदोलन के समर्थक नहीं है, न किसानों के समर्थक है। वो आर्थिक मामलों के विशेषज्ञ हैं और अपनी बात को उन आग्रहों की ओर से लिखते हैं जो आर्थिक कारणों से पैदा होते हैं। तो आप ये कह सकते हैं कि उनके सोचने समझने लेखे में कानूनों की पक्षधरता ही रही होगी, क्योंकि वो किसान आंदोलन के आलोचक से रहे। लेकिन वो मानते हैं, वो भी मानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के इस हस्तक्षेप से सुप्रीम कोर्ट ने अपने खुद को और सरकार को भी कृषि कानूनों के मुद्दे पर नुकसान पहुंचाया है। सुनील जैन के लेख ने भी जब इसको डिटेल किया है तो वो कहते हैं, if a law passed by parliament can be put in abeyance, what does it say about the certainty of doing business in India? उन्होंने एक व्यापारिक सवाल उठाया है कि इस फैसले का जो दुनिया में मैसेज जाएगा कि अगर भारत कानून बनाकर भी किसी फैसले को इंप्लीमेंट करने जब जा रहा हो तो कोई एक संस्था उसको रोक सकती है, यह संदेश दे रहा है दुनिया को, तो कौन यहां व्यापार करने आएगा, किस हिम्मत से आएगा बाहर? यहां का आदमी को ही डर लगेगा जो दूर बैठा है दूसरे देश में, उसको इस कायदे कानून और हमारे सिस्टम पर कैसे भरोसा होगा? वही सवाल जो अलग तरीके से प्रताप भानु मेहता ने भरोसे का सवाल उठाया है। व्यापारिक दृष्टि से अगर देखा जाए, दुनिया के व्यापारिक दृष्टि से, और एक व्यापारी इसको कैसे देखेगा, इन्वेस्टर कैसे देखेगा, उस नजरिए से सुनील जैन ने इसको देखा है। और मार्कंडेय काटजू ने तो जो कहा है वो मैंने आपको बताया ही था। मार्कंडेय काटजू साहब ने कहा कि वो तीन तीन हाई कोर्ट में जज रहे, बीस साल वकील रहे और बीस साल ही करीब जज रहे। उन्होंने अपने चालीस साल के जीवन में ऐसा फैसला कभी नहीं देखा, ये पहली बार देखा है। उनकी भी व्याख्या यही है कि सुप्रीम कोर्ट को यह अधिकार ही नहीं है, जो आप देख रहे हैं स्क्रीन पर उनके लेख का शीर्षक, कि सुप्रीम कोर्ट को इसका कोई अधिकार ही नहीं है जहां उसने इस मामले में कदम रखा है। वो किसी कानून को जिसको राष्ट्रपति द्वारा जिसका जिस पे दस्तखत कर दिया गया हो संसद के दोनों सदनों से पारित होने के बाद, कोर्ट को उसको स्टे देने का कोई अधिकार नहीं है। कोर्ट के पास ये अधिकार है कि वो उसकी संवैधानिकता की जांच करके उसको खारिज तक कर सके। खारिज करने का अधिकार संवैधानिकता की जांच करने के बाद कोर्ट को है, लेकिन उस पर स्टे देने का अधिकार अभी तक कोर्ट के पास नहीं है और न कभी कोर्ट ने उनकी जानकारी के 40 सालों में इसका इस्तेमाल किया है। ये उनके सामने भी पहली बार है और उन्होंने भी माना है कि ये बहुत खतरनाक नजीर है। और कोई भी संस्था अगर अपने दायरे से आगे जाके लोकतंत्र में अगला कदम बढ़ा लेती है तो वो लोकतंत्र के संचालन के लिए एक बहुत बड़ा खतरा पैदा करती है। ये कहने के लिए उन्होंने कई अमेरिकन जजेस के कई फैसलों के हवाले दिए हैं अपने लेख में। आप उसको Punjab today TV dot com पर पढ़ सकते हैं विस्तारित तौर पर। और उन्होंने बताया है कि कैसे ये गैर कानूनी है, इस तरह का कोई ख्याल भी लाना, लेकिन हमारे यहाँ ये फैसला आ गया है। तो इस फैसले पर दो कंट्रोवर्सी हो रही है। एक, किसानों को तो इस अदालती कार्रवाई पर ही पूरी तरह से पहले दिन से शक है, जो शक तमाम बुद्धिजीवियों को भी है कि ये जो भी कार्रवाई हुई है, ये कार्रवाई सरकार को एक मुश्किल से निकालने की कोशिश है। और कानूनविद ये मानते हैं कि ये कोशिश करते समय सुप्रीम कोर्ट ने एक बहुत बड़ी ब्लंडर कर दी है, जो संवैधानिक गलती है और जिसका नतीजा पता नहीं भविष्य में किस तरह से किसी एक समस्या के किस रूप में फंस जाने के तौर पर हमारे आपके सामने आ सकता है, क्योंकि लोकतंत्र के विभिन्न पायों का एक दूसरे के मामले में ऐसा हस्तक्षेप जिसके लिए वो संवैधानिक तौर पर अधिकृत नहीं है, हमारे इस लोकतंत्र के ताने बाने को तोड़ सकता है। वैसे ही ये जो समस्या है, इसको हैंडल करते समय सरकार ने जिस तरह से काम किया है वो बहुत ही शर्मनाक है। उससे हमारे देश में पहले से ही विभाजन के लिए बहुत सारी पड़ी हुई रेखाओं में एक और नई रेखा में ऑक्सीजन मिल गया है, उसको एक ताकत मिल गई है और ये बहुत ही खराब है। विभाजित समाज किसी भी देश के लिए, आप समझ ही सकते हैं, विभाजित परिवार किसी एक परिवार के लिए, उसी को आप बड़ी इकाई में देख लें देश के तौर पर कितनी खतरनाक स्थिति होती है। तो वो स्थिति इस मामले में आंदोलनकारियों को एक खास आतंकी धारा से जोड़ के बोलने की कोशिश जो सरकार और उसके प्रचार तंत्र की ओर से हुई, जिसे दुर्भाग्यपूर्ण है कि हमारे मीडिया का एक बहुत बड़ा हिस्सा सरकार की हर बात को और हर कुकर्म को उसकी ही शैली में उसके लिए उससे ज्यादा आगे बढ़ के पेश कर देता है, ये बिना सोचे समझे कि इससे वो कितना बड़ा सामाजिक नुकसान कर रहा है जिसकी भरपाई करने में पीढ़ियां लग सकती हैं।
लेकिन अब इससे अधिक नहीं, इस विषय पर इतना ही कि ये जो मामला जो सुप्रीम कोर्ट के फैसले से पैदा हुआ है, इसने एक संवैधानिक सवाल हमारे सामने नया खड़ा कर दिया है। फिर हाजिर होंगे। नमस्कार।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।